नमस्ते गाइस, आशीष ये पर NamasteTech और इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूं आपको Realme 7 Pro और Realme 7 के फीचर्स, टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको पता होना चाहिए ये फोन लेने से पहले, और अगर आपने ऑलरेडी ले लिया है तो भी आप इसको यूज करके अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो पहली जो सेटिंग है वो है होम सेटिंग्स पे। तो आप कहीं भी लॉन्ग प्रेस करिए एक ब्लैंक स्पेस पे, उसके बाद जाइए सेटिंग्स पे। यहाँ आपको बहुत सारा फीचर मिलेगा, जैसे कि आप होम स्क्रीन पे ड्रॉअर मोड को चेंज कर सकते हो एक नॉर्मल मोड में। उसके बाद आपके पास पुल डाउन गेस्चर है, यानी कि अगर आपको एप्लीकेशन को एक हैंड से ओपन करना है तो आप कैसे करोगे। अब मान लीजिए मैं यहाँ हूँ और मैं एज से ऊपर की तरफ स्वाइप करता हूँ तो आप देख सकते हो ये आइकन्स छोटे हो गए। उसके बाद अब मैं इसको कहीं भी एक्सेस कर सकता हूँ, चाहे वो आप यहाँ पे हो चाहे वो कहीं और। इससे फायदा इतना ही है कि आप वन हैंड मोड जो है एक बेटर तरीके से यूज करें, पूरा फोन नहीं करा बल्कि ये सिर्फ ऐप्स को नीचे ला रहा है। नीचे एक आपको सर्च बार मिलता है होम स्क्रीन पे जो सब समय रखता है। कई लोगों को ये बहुत बोरिंग लगता है। अगर आप इसको हटाना चाहो तो सिंपल टैप करो और रिमूव कर दो। एक और ऑप्शन है कि आप होम स्क्रीन के सेटिंग में जाके इसको टॉगल ऑफ कर दो। एक अच्छा फीचर है वो है डबल टैप टू लॉक। इसको आप ऑन कर दो, उसके बाद जब भी आप होम स्क्रीन पे कहीं भी आप टैप करोगे तो ये ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। स्क्रीनशॉट लेने की बात करते हैं तो सबसे बेस्ट है स्क्रीनशॉट लेने का यहाँ पे और शेयर करने का option. Three finger swipe down, screenshot आ जाएगा। उसके बाद आप इसको ऐसे पुल करो और ऑटोमेटिकली जो शेयर स्क्रीन है वो आ जाएगा आपके पास, पुराना स्क्रीनशॉट भी दिखाता है, तो आप कहीं भी शेयर कर सकते हो। सिमिलरली अगर आपको अपना फ़ोन रिकॉर्ड करना है, स्क्रीन रिकॉर्ड करना है, नोटिफिकेशन पैनल, एक्शन पैनल खोलो, यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग है, इसको टैप करो, यहाँ एक छोटा सा आइकन आ जाएगा एक बॉक्स तरह का। इस पे आप रेड कलर का जो आइकन है उसको अगर दबाओगे तो रिकॉर्डिंग इंस्टेंटली शुरू हो जाती है। आप रिकॉर्डिंग पॉज भी कर सकते हो, यहाँ पे पॉज करके वापस टैप करो, रिज्यूम कर लो, या कॉन्फ़िगरेशन में जाओ। अगर यहाँ पे आप सेटिंग्स का आइकन करोगे और आप यहाँ चूज कर सकते हो कि आप माइक्रोफोन यूज करना चाहते हो या सिर्फ सिस्टम के साथ जाना चाहते हो। बहुत ही अमेजिंगली बिल्ट है, बहुत नीटली बिल्ट है। एक ब्लूटूथ की सेटिंग मैं दिखा देता हूँ जो इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि यहाँ पे जब आप जाओगे ब्लूटूथ में, इसमें आप मेन्यू पे जाना और एडवांस सेटिंग्स में जाना। यहाँ पे आप देख सकते हो मीडिया वॉल्यूम सिंक। ये कब काम आता है, जब आप अपने ईयरफोन्स या जो भी आपने लगाया हुआ है, ब्लूटूथ हेडफोन लगाया हुआ है, उसका जो वॉल्यूम है अपने फ़ोन से कंट्रोल करना चाहते हो, ये तब काम आता है। अब हम चलते हैं नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में। यहाँ पे कुछ एक सेटिंग अच्छी है, जैसे कि आप बैटरी परसेंटेज को डिस्प्ले कर सकते हो आउटसाइड या इनसाइड जो भी हो, बाय डिफॉल्ट ये अवेलेबल नहीं है। Real time network speed on कर लो तो आपको पता चल जाएगा क्या स्पीड आपको मिल रही है, स्पेशली अगर आप वाईफाई पे हो तो। और टाइम को अगर आप शो आवर्स एंड मिनट्स दिखाना चाहते हो, सेकंड भी दिखाना चाहते हो, तो ये भी एक ऑप्शन है। नेक्स्ट चलते हैं डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में। यहाँ आपको डार्क मोड मिलता है, but sadly automatic dark mode नहीं है। आप अपने फोन का स्क्रीन रिफ्रेश रेट चेंज कर सकते हो। इसमें आप चाहो तो ऑटोमेटिक रखो या तो 90 और 60 हर्ट्ज रखो, जैसी आपको अच्छा लगे। फिर आपके पास फॉन्ट, फॉन्ट साइज और डिस्प्ले साइज, ये तीनों चेंज करने का ऑप्शन है। स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको आप स्मॉल फॉन्ट अच्छे नहीं लगते, वो यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन में। यहाँ आपको काफी कुछ मिलता है। जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है आपको ये सब कंट्रोल करना। सिस्टम फीडबैक का एक सेक्शन है, यहाँ पे आप चाहो तो टच साउंड बंद कर दो, लॉक स्क्रीन साउंड बंद कर दो, क्योंकि लोगों को पता चल जाता है कि आपने फोन अचानक से लॉक अनलॉक किया। स्क्रीनशॉट बंद कर दो साउंड उसका, डिलीशन का साउंड बंद कर दो, ये सब प्राइवेसी के फैक्टर्स हैं, इनको जरूर बंद कर देना। उसके अलावा आपको रियल साउंड टेक्नोलॉजी मिलता है जो कि आप ईयरफोन के साथ यूज कर सकते हो, और इन ईयर मॉनिटरिंग भी है जो कि कराओके जैसे ऐप में काम आता है। डीएनडी मोड तो हम लोग सबको पता ही है, इसमें कुछ नया नहीं है, लेकिन डीएनडी मोड में एक सेक्शन है जो आप जरूर ऑन कर लेना, वो है silence media when DND disturb is on. यानी कि आपका फोन डीएनडी में आपने जानबूझ के कर रखा है और आप कुछ ऑडियो सुन रहे हो, अचानक से कोई ऑडियो शुरू हो गया, उसको ये कंट्रोल करके रखेगा। अब चलते हैं फिंगरप्रिंट, फेस और पासवर्ड के सेक्शन की तरफ। काफी सारे फीचर है यहाँ पे, जैसे कि आप लॉक स्क्रीन के लिए यूज कर सकते हो, आप लॉक के लिए यूज कर सकते हो। आपको अलग से सेटअप करना पड़ेगा, या तो फेस करिए, नहीं तो एंटर पासवर्ड कर दीजिए। इसको अलग रखिएगा अपने लॉक स्क्रीन से। यहाँ पे आप चाहो तो ऐप लॉक कर सकते हो, जैसे कि अगर मैं इस पर टैप करूँ तो मैंने यहाँ पे थ्री डी मार्क को लॉक करके रखा है। उसी तरह से आपके पास प्राइवेट सेव भी है, जहाँ पे आप अपने फाइल्स वगैरह को सेव कर सकते हो। फेस और फिंगरप्रिंट दोनों को आप चाहो तो ऐप लॉक के लिए यूज कर सकते हो। Unlock only when eyes are open, ये ऑटोमेटिकली बाय डिफॉल्ट ऑन ही है। और यूज फेस फॉर आप देखोगे तो आप screen unlock, private save, app lock जैसे फीचर्स के लिए भी यूज कर सकते हो। सिमिलरली फिंगरप्रिंट का भी है, यहाँ पे भी आपको प्राइवेसी का पासवर्ड देना पड़ता है। और आप देख सकते हो सभी कुछ जो फेस के साथ चलता है वो यहाँ पे इसके साथ भी चलता है। अब हम चलते हैं कन्वीनियंस टूल्स की तरफ। यहाँ पे कुछ एक फीचर्स अच्छे हैं, जैसे कि एक तो wake Google Assistant with power button, हल्का सा प्रेस करोगे गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाएगा। ये पावर बटन के साथ इंटीग्रेटेड है, जिसमें आपका लॉक अनलॉक भी इंटीग्रेटेड है। तो आपके ऊपर है कि आप इसको यूज करते हो तो जरूर इसको ऑन कर लेना। एक गेस्चर एंड मोशन का सेक्शन है जो कि आपको यूज करना चाहिए, जैसे कि रेस टू वेक। अगर आप मान लीजिए फोन डीएनडी में या बंद करके पड़ा हुआ है, माने आप देखना ही नहीं है आपने। जैसे ही आप उठाओगे तो सारे आपको सब कुछ नोटिफिकेशन वगैरह दिखाएगा। Gesture screenshot, screen off gesture, auto switch to ear receiver, ये कई सारे गेस्चर है जो कि डे टू डे यूजेज में काफ़ी यूजफुल है। अब हम चलते हैं एडिशनल सेटिंग्स पे। तो यहाँ आपको मिलता है एक तो OTG connection. आपके पास USB-C अगर डोंगल है या आपके पास USB drive है जो कि USB-C से चल जाता है तो आप OTG use कर सकते हो, यानी कि अपनी पेन ड्राइव से कॉपी पेस्ट वगैरह सब कुछ पॉसिबल है। उसके बाद एक रीसेंट टास्क मैनेजर भी है। यहाँ पे अगर आप इसको ऑन कर दोगे और रीसेंट टास्क में जाओगे तो ये आपको नीचे मेमोरी दिखाएगा कि कितना रैम आपका फ्री और कितना यूज्ड है। फिर आपको मिलता है ऐप क्लोनर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक जो बहुत अच्छी फीचर लगी वह कि गूगल पे भी यहाँ पे डुप्लीकेट हो सकता है, जो मैंने अभी तक जनरली किसी फ़ोन में नहीं देखा है। बट अगर आपके फ़ोन में एप्लीकेशंस है तो ये कुछ एप्लीकेशंस को डुप्लीकेट कर सकता है, क्लोन कर सकता है। उसके बाद आपके पास आता है गेम स्पेस। तो ये एक अच्छा फीचर है। ऑलमोस्ट लाइक आप जब गेम खेल रहे हो तो आप कितने अच्छे से खेल सकते हो, विदाउट एनी डिस्टर्बेंस खेल सकते हो। इस तरह की चीज़ें आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। नेटवर्क एक्सेलरेशन भी मिलता है, यानी कि वाईफाई और जो आपका मोबाइल डेटा है वो दोनों को यूज करके एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस आपको देगा। उसके बाद है स्प्लिट स्क्रीन, जो कि गेस्चर से काम करता है। स्क्रीनशॉट के लिए आप नीचे जाते थे, इसके लिए आप थ्री फिंगर ऊपर जाओ और ये स्प्लिट स्क्रीन की तरह काम करेगा। अब मान लीजिए मैं प्ले स्टोर लॉन्च कर देता हूँ तो ये हो गया स्प्लिट स्क्रीन। आपको इसको बंद करना है तो आप नीचे ले आओ और वो बंद हो जाता है। तो इस तरह के फीचर्स आपको मिलते हैं Realme UI 1 में। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपको ये फीचर्स कैसे लगे? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो उस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल पे। देखने के लिए धन्यवाद।